नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है किशोर और आप लाइव हो हमारे चैनल में यानी Kishore Kumar Banerjee में। इस चैनल में हम न्यूज़, ट्रैवल वीडियोस और ड्रामास रेगुलर बेसिस पे लाते हैं। मेरा जो पिछला वीडियो था वो था कि हम कैसे चेक करें कि एक कंपनी अच्छी है या बुरी है। इस पे हमने किया था रिसर्च। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा होगा तो ऊपर आई बटन दिया हुआ है, वहाँ क्लिक करके आप ये वीडियो देख सकते हैं और वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया रहेगा, तो वहाँ जाके भी आप चेक कर सकते हो और ये वीडियो देख सकते हो। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Ministry of Information and Technology के एक प्लान या स्कीम के बारे में, digital seva kendra नाम है उसका, और उस पर हो रही FRAUD के बारे में बात करेंगे। पहले मैं हम digital seva kendra के बारे में जानेंगे और उसके बाद क्या FRAUD हो रही है, क्या कर रहे हैं वो उसके बारे में जानेंगे, और अंत में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप फंस चुके हो इस चीज़ में तो आपको क्या करना है। वीडियो का एंड तक ज़रूर देखिए। और वीडियो को शुरू करने से पहले यही कहूँगा कि अगर आप नए हो इस चैनल में और पहली बार मेरे चैनल में आए हो तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को और बेल आइकन को दबाना न भूले ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहे मेरे नेक्स्ट वीडियोस की। जैसा कि आपको पता है कि हमारे देश में अनएम्प्लॉयमेंट की समस्या बहुत ही बड़ी समस्या है और इससे हम लोग रेगुलर हमारे हम जैसे यंग फ्रेशर्स और आसपास आप देख ही पाते हो कितने लोग जूझ रहे हैं इस चीज़ से, और इसी का कुछ शैतानी दिमाग इसका फ़ायदा उठाते हैं और आपको fake jobs, fake consultancies, fake companies देखने को मिलती। तो दोस्तों क्या है ये digital seva kendra? अगर आपको नहीं पता तो ये वीडियो आप अवश्य देखिए, इससे आपको एक नई दिशा मिलेगी, आपको पता चलेगा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हमें एक अपॉर्चुनिटी देती है स्वावलंबी बनने का। और अगर आपको पता है digital seva kendra क्या है तो आप आर्थिक शब्दों में इसे समझते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंतर्गत digital India power to empower plan का ये एक स्कीम है digital seva kendra. इसके थ्रू आप गवर्नमेंट सर्विसेज प्रोवाइड करने का आपको अपॉर्चुनिटी मिलता है और इसका सारा इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है digital seva dot C S C dot gov dot in जो उनका ऑफिशियल वेबसाइट है। डिस्प्ले स्क्रीन में आपको फुल वेबसाइट का यू आर एल मिल जाएगा, आप चेक कर लो, दिया हुआ है अभी। और इसमें क्या होता है कि आपको बहुत सारे सर्विसेज प्रोवाइड करने का अपॉर्चुनिटी मिलता है, जैसा कि आप वेबसाइट में देख पा रहे हो। गवर्नमेंट सर्विसेज अपॉर्चुनिटी में जैसे कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के थ्रू आपको वोटर आईडी न्यू एनरोलमेंट करने का मौका मिलता है, आप कर सकते हो किसी का भी, या फिर पुराने जो एरर्स है जिनमें उनका रेक्टिफिकेशन भी कर सकते हो। आधार का भी न्यू एनरोलमेंट और एरर में रेक्टिफिकेशन करने का मौका मिलता है। और एजुकेशन में कहूँ तो आप टेली सर्टिफिकेशन प्रोवाइड कर सकते हो, इंश्योरेंस में कहूँ तो लाइफ सर्टिफिकेट प्रोवाइड कर सकते हो। और इसमें प्रधानमंत्री जनधन योजना और प्रधानमंत्री आवास योजना भी आता है, उनके न्यू एनरोलमेंट भी किए जा सकते हैं। तो ये करने के लिए आपको एक सी एस सी I D मिलेगी उनके थ्रू, और सी एस सी का मतलब होता है कॉमन सर्विस सेंटर। तो कॉमन सर्विस सेंटर के लिए जब आप अप्लाई करते हो, उसके लिए आपको अप्लाई करने के लिए register dot C S C dot gov dot in में आपको रजिस्टर करना पड़ता है। रजिस्टर करते वक्त आपको अपना आधार स्कैन्ड कॉपी देना पड़ता है, पैन कार्ड नंबर देना पड़ता है, इमेज आपका अपडेट हो जाता है और ब्लैंक चेक का एक इमेज देना पड़ता है। तब आपको आप वहाँ रजिस्टर करते हो, जैसा आप वेबसाइट में देख पा रहे हो। और उसके बाद आपका क्यूसी चेक होता है, फिर उसका उसके बाद आपका ये क्यूसी, आपका जो एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट होगा या एक्सेप्ट होगा। एक्सेप्ट होने से आप एक कॉमन सर्विस सेंटर प्रोवाइडर बनोगे और आप ये जो सर्विसेज है वो आप दे पाओगे और आप नया अपना जो बिजनेस है, इसे बिजनेस ही कहूँगा, आपको एक एंटरप्रेन्योर बनने का opportunity government of India provide कर रही है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। अब बात कर लेते हैं एक वेबसाइट के बारे में जो बता रही है कि वो जॉब प्रोवाइड्स करती है digital seva kendra के नाम पे। इस वेबसाइट का नाम है डिजिटल केंद्र डॉट ऑर्ग। स्क्रीन पे आपको फुल you R L मिल रहा होगा। तो ये दावा कर रही है कि ये जॉब्स देती है और एच आर एग्जीक्यूटिव के जॉब्स देती है। और मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, एक सब्सक्राइबर ने मुझे रिसेंटली कमेंट किया इस चीज़ पे, तो मैंने थोड़ा बहुत रिसर्च किया इस पे, तो मुझे बहुत सारे कंज्यूमर कंप्लेंट्स मिले, जैसा कि आप देख पा रहे हो। और तभी मैंने सोचा कि क्यों इस पे एक वीडियो बना के सब लोगों को सतर्क किया जाए, क्योंकि बहुत ज़्यादा पैसा हड़पने की कोशिश हो रही है इस चीज़ को लेके। तो यहाँ उन्होंने टाइम्स जॉब में भी अपना जॉब पोस्ट कर दिया है, एच आर एग्जीक्यूटिव का रोल वो दे रहे हैं, कह रहे हैं। तो यहाँ मैं इस वीडियो के थ्रू ये भी कह देना चाहता हूँ उन जॉब पोर्टल्स को, जैसे कि मॉन्स्टर, शाइन, नौकरी, इंडीड, टाइम्स जॉब के, वो भी थोड़ा सतर्क रहे और जब कोई कंपनी अपना रजिस्टर करवाती है वहाँ ऑफलाइन वेरिफिकेशन भी करे, कंपनी लोकेशन में जाके अच्छे से जांच करे, ताकि उन्हें पता चले कि कंपनी असल में जेन्युइन है कि फ्रॉड है। और सारे व्यूअर से यही कहूँगा कि अगर आपको ये जॉब दिखे तो आप इसमें अप्लाई ना करें, क्योंकि जब आप इसमें अप्लाई करते हो तो सबसे पहले आपको कहा जाएगा कि आपको एक ऑनलाइन एग्जाम देना है और उसके लिए आपको पंद्रह सौ पचास रुपये देने पड़ेंगे, जो जिसका कोई वैलिड रीज़न ही नहीं है, क्योंकि ये free of cost service government of India provide करती है हमें। तो वहाँ आपको जनरल नॉलेज के कुछ सवाल पूछेंगे जिसका कोई लेन देन नहीं है इस चीज़ से। तो ये पहला ट्रैप है, इसीलिए सेकंड ट्रैप में जाने के लिए तो आपको आपने पैसा दे दिया तो पकड़ लीजिए आप सिलेक्टेड हो ही गए। उसका मतलब कुछ ही दिनों बाद आपके पास एक ऑफर लेटर आएगा और ऑफर लेटर जैसा कि आप देख पा रहे हो अभी ऑफर लेटर में लिखा रहेगा कि आप डिजिटल सेवा ऑफिसर के लिए पद के लिए नियुक्त किए गए हो और आपका सैलरी होगा चालीस हज़ार रुपये और आपको पच्चीस साल के लिए ये जॉब दिया जाएगा। और इसके बाद आपका एक ट्रेनिंग पीरियड होगा नब्बे दिनों का, और उस टाइम पीरियड में आपको बीस हज़ार रुपये करके हर महीना आपको सैलरी दी जाएगी, मतलब पचास प्रतिशत कम, चालीस हज़ार कहा गया था। तो उसके बाद नब्बे दिनों के बाद आपको एक सॉफ्टवेयर प्रोवाइड किया जाएगा उनके थ्रू और आपका WorkFromHome रहेगा। मगर सॉफ्टवेयर की यहाँ कोई ज़रूरत ही नहीं, क्योंकि ये आपका उनके ऑनलाइन पोर्टल पे ही काम चलता है। और ये सारा चीज़ करने से पहले आ जाता है एक सेकेंड ट्रैप, और ये सारा चीज़ आपको मिलने से पहले उन्हें देना पड़ेगा आपको एक सिक्योरिटी डिपॉजिट जिसका वैल्यू है अट्ठारह हज़ार नौ सौ रुपये। तो टोटल बना पंद्रह सौ पचास पहले और अट्ठारह हज़ार नौ सौ यानी बीस हज़ार चार सौ पचास रुपये आपको देने पड़ेंगे। और जब आप वो पेमेंट करते हो उन्हें, तो उसके बाद आपको बताया जाता है कि आपको कॉल करके आपका ट्रेनिंग या कहाँ होगा वो आपको पूछना पड़ता है। तो आप जब ट्रेनिंग के बारे में पूछने के लिए नेक्स्ट दिन या उसके बाद के दिन कॉल करते हो तो वो कॉल उठाते नहीं है, क्योंकि वो इसी फिराक में थे कि वो आपका पैसा हड़प ले। अब बात करता हूँ, कुछ फैक्ट्स बताता हूँ आपको। पकड़ लीजिए चालीस हज़ार रुपये आपको मिल रहा है, बारह महीने का फिर बना चार लाख अस्सी हज़ार रुपये, पच्चीस साल में आपको मिलेंगे एक करोड़ से ज़्यादा। क्या ये संभव है? ये कभी भी संभव नहीं है, ये FRAUD है। तो जो दूसरा चीज़ मैं बताने वाला हूँ वो है कि ये जो चीज़ें हो रही है आजकल गवर्नमेंट के जॉब्स, ज़्यादातर ही ऐसे आपको देखने को मिलते हैं कि गवर्नमेंट जॉब्स के नाम पे FRAUD चल रहा है हमारे देश में। तो वो इन्हीं सैलरी का लालच दिखा के, कुछ पैसे का लालच दिखा के हमें फंसाने की कोशिश करते हैं। तो मैं इस वीडियो के ज़रिए सारे फ्रेशर्स और जॉब सीकर्स को यही कहना चाहता हूँ कि गवर्नमेंट जॉब का चार ही उपाय है जिनके थ्रू आपको गवर्नमेंट जॉब मिल सकता है। वो है मेहनत पहला, दूसरा है अच्छे से टाइम टाइम इन्वेस्ट करना, तीसरा आपका धैर्य, चौथा आपको परीक्षा में उत्तीर्ण होना पड़ेगा। हर गवर्नमेंट जॉब का एक परीक्षा होता है जहां लाखों कैंडिडेट्स अप्लाई करते हैं और वहां आपको अच्छा एग्जाम, रिटन एग्जाम पास करना पड़ता है और उसके बाद आपका फेस टू फेस इंटरव्यू होता है, उसी के बाद आपको मिलता है गवर्नमेंट जॉब। तो ये लोग हमें लालच देते हैं, ज़्यादातर ये आपको स्टेशंस में भी फॉर्म्स मिलते होंगे इस तरीके के, वॉल्स में, रास्ते में टेम्पलेट भी देखने को मिलते हैं कि गवर्नमेंट जॉब दे देंगे, मगर आप बहुत सतर्क रहे इस चीज़ में कि न जाए, क्योंकि ये लोग लालच देके आपका पैसा हड़पने की ही कोशिश करते हैं। तो दोस्तों अब बताने वाला हूँ सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर आप इस digital Kendra dot org website के थ्रू फंस चुके हो, आपका पैसा हड़प लिया गया है, तो आपको क्या करना है उसके बारे में बताने वाला हूँ। तो नंबर एक, आपको एक लोकल एफ I R करना है आपके नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में विथ ऑल एविडेंस कॉपीज। दूसरा, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स आपके रीजन के अनुसार वहां आपको एक complaint letter via post and email करना है विथ ऑल एविडेंस कॉपीज। आप अपना स्टेट का नाम, राज्य का नाम कमेंट में दे दे ताकि मैं आपको डिटेल्स दे पाऊँ मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स का।
तीसरा आपको जो करना है वो है जागो ग्राहक जागो का एक वेबसाइट है जहां आपको कंप्लेन लेटर देना पड़ता है विथ ऑल एविडेंस कॉपीज। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा। चौथा स्टेट विजिलेंस कमीशन होता है जो गवर्नमेंट बॉडी है, करप्शन के खिलाफ वो लड़ती है, तो वहाँ आपको कंप्लेन करना होगा। तो आप फिर से अपना राज्य और या स्टेट का नाम कमेंट कर, कर दीजिए ताकि मैं आपको डिटेल्स दे पाऊँ स्टेट विजिलेंस कमीशन का। तो ये सारे चीज़ आपको करने पड़ेंगे। दोस्तों होप इस वीडियो से आपको हेल्प मिले। इस वीडियो को आप शेयर करें मैक्सिमम लोगों में ताकि सब लोग सतर्क और सावधान हो जाएं इन सब चीज़ों से। इंटरनेट के माध्यम से मैं आप तक पहुंचा हूं और इसी इंटरनेट के माध्यम से आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये चीज़ पहुंचाएं, क्योंकि जब एक आपका मित्र या फिर आपका नज़दीकी या फिर आपका रिश्तेदार इसी चीज़ में फंस जाता है तो बहुत दुख की बात होती है, ये बहुत दुखद घटना होती है। तो ये ना हो, यही हमें सोचना चाहिए और हमें सबसे ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा आप इस वीडियो को शेयर करें ताकि लोग सतर्क रहे, सावधान रहे इन सब चीज़ों के बारे में। मैं ऐसे ही फ्रॉड चीज़ों के बारे में बातें करता हूँ मेरे वीडियोस में, तो आपने अगर मेरे वीडियोस नहीं देखे होंगे तो मेरे प्रीवियस वीडियोस आप देख सकते हो। और इसके अलावा मैं जगह जगह घूमता हूँ मेरे ट्रैवल वीडियो सीरीज़ में, तो ट्रैवल वीडियोस भी आप देख पाओगे मेरे चैनल में, तो आप ज़रूर देखें वो सब। और सब्सक्राइब कर ले चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे मेरे नेक्स्ट वीडियोस की। आज के लिए फिर किशोर की तरफ से टाटा।